Hello friends, welcome to my channel. jssc lady supervisor के यहाँ पर जो एडमिट कार्ड के बारे में बात करने वाले हैं, यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट्स को अभी भी यहाँ पर कंफ्यूजन है कि एडमिट कार्ड जो आप लोग का एक बार जो डाउनलोड कर ली वही लेके जाना या फिर जो है अलग अलग यहाँ पर एडमिट कार्ड लेके जाना, ठीक है। तो इसके पहले वाले वीडियो में दो तीन वीडियो मैंने बनाया था इसके रिगार्डिंग एडमिट कार्ड का, उसमें आप लोग क्लियरली बता भी दिया था कि आप लोग का एडमिट कार्ड जो है अलग अलग निर्गत किया जाएगा, जो क्लियरली ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखोगे यहाँ पर जो है आप लोग का दिया गया था, ठीक है। उसके बावजूद यहाँ पर कैंडिडेट्स को यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है, तो ऐसे अगर लेके जाओगे वही तो फिर वहाँ पर आप लोग को एंट्री नहीं दिया जाएगा। इसीलिए एडमिट कार्ड आप लोग का जो है डाउनलोड करना अलग अलग, आपने अगर एग्जाम दिया है तो आपका एडमिट कार्ड अलग अलग डाउनलोड होगा। यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर मैंने दिखाया भी था, क्लियरली बताया था पिछले वाले वीडियो में अगर जाके देखोगे तो यहाँ पर देखो क्या लिखा गया है, तदुपरांत परीक्षा से तीन दिन पूर्व प्रवेश पत्र उक्त लिंक के माध्यम से डाउनलोड किए जा सकेंगे। एंड उसके बाद लिखा गया कि प्रत्येक पत्र के लिए अलग अलग प्रवेश पत्र निर्गत किया जाएगा, यानी कि जो भी आप लोग का एग्जाम्स कंडक्ट होगा, paper one, paper two, paper three, तीन पेपर है, तो उसका अलग अलग एडमिट कार्ड आप लोग का जारी किया जाएगा, ठीक है। एंड एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है आप लोग को, ऑफिशियल वेबसाइट में जब आप लोग जो एप्लीकेशन नंबर इंटर करके जब वहाँ पर जो लॉगिन करोगे तो वहाँ पर देखोगे कि जो फर्स्ट में आपने डाउनलोड किया था उसी टाइप का प्रोसेस सेम वहाँ पर दिया जा सकता है, जिसमें कि डाउनलोड रहेगा, ठीक है। डाउनलोड का ऑप्शन आप लोग का दिया गया था फर्स्ट वाले ऑप्शन में, जब आपने जो है पहला एडमिट कार्ड डाउनलोड किया होगा, जो पेपर का होगा, चाहे जो भी पेपर का होगा, paper two, paper three, paper one, क्योंकि आप लोग का एग्जाम एक जो यहाँ पर जो है जैसे तैसे करके लिया जा रहा है फिलहाल, तो वहाँ पर जो डाउनलोड का ऑप्शन दिया जाता है, कॉलम बना दिया जाता है, उस पर क्लिक करना रहता है, तो उसी टाइप का फिर नीचे आप लोग का डाउनलोड का ऑप्शन दिया जाएगा, उस पर क्लिक करना है आप लोग को, और वहाँ से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। आपको डिटेल एडमिट कार्ड को पढ़ना भी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि वहाँ पर सिर्फ देख लोगे बस वहाँ पर डाउनलोड करके, पूरा डिटेल पढ़ना है कि आपका वहाँ पर क्या क्या डिटेल्स दिया गया, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे कैंडिडेट जो रिजेक्ट हो रहे हैं, एडमिट कार्ड सही से वहाँ पर देखते नहीं, उसमें जो आप लोग का नाम हो गया, फादर्स नेम या फिर जो भी नेम होगा वो बढ़िया से वहाँ पर देखना है। तो ये सब फिलहाल अपडेट यही था कि अभी जो है एडमिट कार्ड जो भी यहाँ परेशान हो रहे हैं निर्गत किया जाएगा आप लोग अलग अलग एडमिट कार्ड अलग अलग जारी किया जाएगा, ये दिमाग में नोट कर लेना, वही एडमिट कार्ड आप लोग का नहीं रहेगा। एडमिट कार्ड रखना भी है, ऐसा नहीं कि यहाँ पर पेपर थ्री का एडमिट कार्ड डाउनलोड किया तो अलग हो गया, उसको रखना है, क्योंकि आप लोग अगर सिलेक्शन होगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में आप लोग का एडमिट कार्ड मांगा जाता है वहाँ पर, इसीलिए अपना जो भी एडमिट कार्ड होगा उसको बढ़िया से सुरक्षित जगह पर रखना है। एंड उसके बाद यहाँ पर जो है जिनका भी एडमिट कार्ड यहाँ पर डाउनलोड करना है, अगर पेपर आप लोग का जो सपोज that किसी का पेपर यहाँ पर जो है अगर चौदह तारीख को यहाँ पर जो है दिया गया है तो उसका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा ग्यारह तारीख को, ठीक है, यानी तीन दिन पहले एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा अगर आपने एग्जाम जो फर्स्ट वाला एग्जाम दिया है तो, नहीं तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि अगर आप जो है फर्स्ट वाले नहीं दिए तो वैसे तो अगर फर्स्ट में आपने एग्जाम नहीं दिया तो आप लोग का तो वैसे ख़त्म हो गया, वहाँ पर जो अभ्यर्थना रद्द कर दिया जाएगा, उसका कोई वैल्यू नहीं रहेगा। लेकिन एग्जाम दिए तो तीन दिन के बाद आप लोग का जो है तीन दिन पहले जो भी एग्जाम डेट होगा उसके तीन दिन पहले आप लोग का एडमिट कार्ड जो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा।
फिलहाल यही अपडेट था, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग पढ़ा करो, या फिर जो मैं वीडियो बनाता हूँ तो उसमें क्लियरली मैं जब बताता हूँ तो उसमें ध्यान यहाँ पर दिया करो कि क्या मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ स्किप करके देखोगे तो कुछ समझ में आता नहीं आप लोग, इसीलिए बोलते हैं कि वीडियो को पूरा देखिएगा जब मैं आप लोग को बताता हूँ। यहाँ पर सीधा लिखा भी गया था, मैं दो तीन बार इसको रिपीट किया, उसके बाद जो स्टूडेंट को यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है। आप लोग का एडमिट कार्ड यहाँ पर जो अलग अलग जारी किया जाएगा। तो कभी भी कोई भी नोटिफिकेशन आप लोग का लेडीज सुपरवाइजर के रिगार्डिंग जाते हैं मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि जो भी स्टूडेंट को यहाँ पर जो है कंफ्यूजन है, जिनको समझ में नहीं आ रहा वो भी यहाँ पर देख लेंगे कि आप लोग का फिलहाल क्या अपडेट्स यहाँ पर जो है जारी किया गया। आप लोग देखोगे तो जो आप लोग का एडमिट कार्ड जारी किया गया उसमें आप लोग का सिर्फ पेपर वन का ही दिया गया होगा, ठीक है। ऐसे भी आप लोग यहाँ पर जो है क्लैरिफिकेशन अपने आप खुद से कर सकते हो, तो फिर इतना जो कन्फ्यूजन क्यों। तो मैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट का। Thank you.